नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Drishti IAS की इस नई वीडियो में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जल्द ही UPSC की प्रारंभिक परीक्षा होने वाली है और इस प्रारंभिक परीक्षा में करंट घटनाओं से संबंधित आपका सेगमेंट पूरी तरह से तैयार हो सके, इसी को ध्यान में रखते हुए हमने आपके लिए एक सीरीज की शुरुआत की है जिसका नाम है UPSC target UPSC prelims 2024 current affairs revision series. इस सीरीज के माध्यम से हम अलग अलग सेगमेंट्स के अंतर्गत पिछले एक वर्ष की तमाम घटनाओं को समाहित करने का प्रयास कर रहे हैं ताकि करंट घटनाओं से संबंधित अगर कोई भी प्रश्न आता है तो उस प्रश्न को आप ठीक तरीके से एग्जामिनेशन में हल कर सकें और अपनी परीक्षा को क्वालिफाई कर सकें। आज जिस सेगमेंट पर हम बात करने वाले हैं वो भारतीय राज्य व्यवस्था से जुड़ा हुआ है। आज हम संविधान में किए गए कुछ संशोधनों पर बात करेंगे। इन संशोधनों पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से हम पहले भी Polity के सेक्शन में बात कर चुके हैं, इसलिए हमारा जो मुख्य फोकस होगा वो मुख्य संशोधनों तक ही सीमित होगा। और हमारे जो Polity के पहले प्रोग्राम्स हैं आप उनको जरूर देखिए, वो आपके लिए निश्चित रूप से लाभदायक होंगे। आज के इस प्रोग्राम में हम किन संशोधनों पर बात करेंगे, एक होगा 24वां संविधान संशोधन, फिर बात करेंगे 42वें संविधान संशोधन की, फिर बात होगी 69वें संविधान संशोधन, 73वें संविधान संशोधन और 74वें संविधान संशोधन पर, और दो संविधान संशोधन होंगे 97वां और हाल ही में किया गया 106वां संविधान संशोधन। तो सबसे पहले बात करते हैं 24वें संविधान संशोधन की। इस पर हमने विस्तार से पिछले Polity के प्रोग्राम में बात की है। ये चर्चा में क्यों है? चर्चा में इसलिए है क्योंकि हाल ही में यानी वर्ष 2023 में केशवानंद भारती निर्णय जो 1973 में आया था उसके 50 वर्ष पूरे हो गए हैं। इसी निर्णय के अंतर्गत संविधान के मौलिक ढांचे की प्रस्थापना की गई थी, यानी कुछ ऐसे बुनियादी सिद्धांत संविधान के बताए गए थे सुप्रीम कोर्ट द्वारा जिनमें संसद किसी प्रकार का संशोधन नहीं कर, कर सकती। वे संशोधन या वे मूल ढांचे के सिद्धांत कौन से थे? जैसे संविधान की प्रस्तावना, उसी प्रकार से कानून का शासन, न्यायिक पुनर्विलोकन की न्यायालय की शक्ति, इस तरह की चीजों को संविधान के मूल सिद्धांत या मूल संरचना सिद्धांत के अंतर्गत प्रस्थापित किया गया था इस निर्णय के अंतर्गत, और इसलिए इसका विशेष रूप से महत्व है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का जो 1973 का मामला है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कई संविधान संशोधनों की समीक्षा की थी। कौन कौन से संविधान संशोधन थे? 24वां, 25वां, 26वां और 29वां। 24वां इसके अंतर्गत विशेष रूप से महत्वपूर्ण था क्योंकि इसने दो तरह के विशेष परिवर्तन लाए। एक परिवर्तन इसने आर्टिकल 13 में संशोधन करके लाया गया और एक परिवर्तन इसने आर्टिकल 368 में संशोधन करके लाया गया। आर्टिकल 13 किससे संबंधित है? आर्टिकल 13 कहता है कि मूल अधिकारों से असंगत या उनमें कमी करने वाली, उनको न्यून करने वाली या उनका उल्लंघन करने वाली जो विधियां होंगी वो शून्य होगी, यानी उन्हें जीरो माना जाएगा, उन्हें अमान्य माना जाएगा।
आर्टिकल 13 में संशोधन करके एक नया अनुच्छेद लाया गया, आर्टिकल 13(4, और इसमें कहा गया कि इस अनुच्छेद की कोई भी बात अनुच्छेद 368 के तहत संसद द्वारा किए गए संविधान के संशोधन पर लागू नहीं होगी। इस यानी इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो आर्टिकल 13 में बात कही गई थी कि मूल अधिकारों से असंगत या उनमें कमी करने वाली, उनका उल्लंघन करने वाली विधियां शून्य होंगी, शून्य माना जाएगा, अमान्य माना जाएगा। तो इसमें कहा गया कि आर्टिकल 13(4 के माध्यम से कि इस अनुच्छेद की कोई बात, यानी आर्टिकल 13 की कोई भी बात संसद को आर्टिकल 368 के तहत संविधान के किसी प्रावधान में संशोधन करने से निवारित नहीं करेगी, यानी उसे रोकेगी नहीं। ये एक महत्वपूर्ण संशोधन था। 24वें संशोधन के माध्यम से, जैसा कि अभी आपको बताया गया, आर्टिकल 13(4 में संशोधन किया गया और आर्टिकल 368 में संशोधन किया गया, और 368 में संशोधन करके ये कहा गया कि संसद के पास संविधान के किसी भी भाग में संशोधन करने की शक्ति है, और अगर वो मौलिक अधिकारों में या किसी भी प्रावधान में संशोधन करती है तो आर्टिकल 13 उस पर किसी भी प्रकार का नियंत्रण स्थापित नहीं करेगा। ये दो महत्वपूर्ण संशोधन थे आर्टिकल 24 के। राष्ट्रपति के लिए संवैधानिक संशोधन विधेयक पर सहमति देना भी इसी के अंतर्गत अनिवार्य बना दिया गया था। तो ये संवैधानिक संशोधन आपको विशेष रूप से याद होने चाहिए। बयालीसवां संवैधानिक संशोधन विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। कब लाया गया था? 1976 में लाया गया था। और इसी प्रकार से जब हमने 24वें संविधान संशोधन की बात की, वो कब लाया गया था? वो 1971 में लाया गया था। तो 1976 में, यानी इमरजेंसी के दौरान आप कह सकते हैं, क्योंकि भारत में 1975, जून 1975 में इमरजेंसी लग गई थी, आपातकाल लग गया था, तो 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन लाया गया था और बड़े स्तर पर हमारे देश के संविधान में इसके अंतर्गत कई तरह के परिवर्तन किए गए थे। सुप्रीम कोर्ट ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट की एक पीठ प्रस्तावना से संबंधित समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्द हटाने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई कर रही है और इसी के कारण ये पूरा टॉपिक हमारा चर्चा में आ जाता है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक और फैसला सुनाया है और उस फैसले पर हमने पिछले प्रोग्राम में विस्तार से चर्चा की है। उस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो ट्रिब्यूनल्स हैं, जो अलग-अलग न्यायाधिकरण हैं, ये सरकार को नीति बनाने का निर्देश नहीं दे सकते, यानी इनको शासित करने वाले जो कानून हैं वो इनको इस तरह के अधिकार प्रदान नहीं करते कि ये ट्रिब्यूनल सरकार को नीति बनाने का निर्देश दे।
तो मुख्य परिवर्तन बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस प्रकार के लाए गए थे? ये परिवर्तन वस्तुतः इतने ज्यादा व्यापक थे कि बयालीसवें संविधान संशोधन को वस्तुतः लघु संविधान के रूप में, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के रूप में भी परिभाषित किया जाता है। प्रस्तावना में इसके माध्यम से तीन शब्द जोड़े गए थे। कौन-कौन से शब्द जोड़े गए थे? एक शब्द जोड़ा गया था समाजवादी, यानी सोशलिज्म शब्द जोड़ा गया। उसी प्रकार से धर्मनिरपेक्ष, इसको कहना चाहिए हिंदी में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया, सेक्युलरिज्म इंग्लिश में जोड़ा गया। तो पंथ निरपेक्ष शब्द का इस्तेमाल हुआ था और उसी प्रकार से अखंडता शब्द भी इसी के अंतर्गत जोड़ा गया था। राष्ट्र की एकता और अखंडता, इस यानी और अखंडता जैसे शब्दों को इसके अंतर्गत जोड़ा गया था। प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए। उसी प्रकार से जो मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया वो आर्टिकल एक नए भाग के माध्यम से जोड़ा गया, एक नया भाग स्थापित किया गया जिस भाग का नाम था चार ए। तो भाग चार ए के माध्यम से मौलिक कर्तव्यों को भी भारतीय संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से ही जोड़ा गया था। राष्ट्रपति के लिए कैबिनेट की सलाह का पालन करना आवश्यक बना दिया गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से। और इसी प्रकार से संवैधानिक संशोधनों को न्यायिक समीक्षा से प्रतिरक्षित कर दिया गया, यानी संसद जो संवैधानिक संशोधन करती है, न्यायालय उनकी न्यायिक पुनर्विलोकन या कह सकते हैं कि न्यायिक समीक्षा नहीं कर सकता। ये भी प्रस्तावना बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से कर दी गई। इसी प्रकार से राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को लागू करने वाले कानूनों और कुछ मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के कारण शून्य घोषित होने से बचाया गया। यानी राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं उनको लागू करने वाले कानूनों को कुछ मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के कारण शून्य होने से भी बचा लिया गया। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि संविधान के भाग चार को लागू करने के लिए भाग चार जो कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को उल्लेखित करता है, अगर राज्य इन उद्देश्यों को लागू करने के लिए कोई कानून बनाता है और उससे मौलिक अधिकारों में, नागरिकों के मौलिक अधिकारों में कुछ उल्लंघन होता है, तो इस प्रकार से ये उल्लंघन एक तरह से जायज हो गया, इसके कारण विधि शून्य नहीं होगी, ताकि राज्य अपने उद्देश्यों को पूरा कर सके। ये भी प्रस्तावना बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से की गई। इसके अंतर्गत तीन नए निदेशक सिद्धांत जोड़े गए, यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो कि संविधान के भाग चार में उल्लेखित हैं, उसमें तीन नई प्रस्तावनाएं या आप कह सकते हैं तीन नए सिद्धांत जोड़े गए, जो उनतालीस ए के माध्यम से समान न्याय की परिकल्पना को, समान न्याय की संकल्पना को जोड़ा गया। उसी प्रकार से आर्टिकल तैतालीस ए जो कि औद्योगिक कर्मकारों से, उद्योगों के प्रबंध में कर्मकारों की भूमिका से संबंधित है, वो जोड़ा गया। और उसी प्रकार से पर्यावरण से संबंधित आर्टिकल 48 ए को भी जोड़ा गया। तो इस प्रकार से तीन न्यायिक सिद्धांत, तीन निर्देशक सिद्धांतों को शामिल किया गया बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से। लोकसभा और राज्य विधानसभाओं का कार्यकाल पांच वर्ष से बढ़ाकर छह साल कर दिया गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से। ये तथ्य विशेष रूप से आपको याद होना चाहिए। इसी प्रकार से अखिल भारतीय न्यायिक सेवाओं की स्थापना का प्रावधान भी इसमें किया गया था और भाग चौदह ए के माध्यम से प्रशासनिक अधिक न्यायाधिकरण, ट्रिब्यूनल और न्यायाधिकरण स्थापित करने से संबंधित कुछ प्रावधान भी बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से किए गए थे। ये बहुत व्यापक प्रकार का एक संवैधानिक संशोधन थे बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से, इसलिए इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जाना जाता है। भारत के संविधान में अनुच्छेद 323 ए और 323 बी भी शामिल किए गए। अनुच्छेद 323 ए किससे संबंधित था? इसके अंतर्गत संसद को प्रशासनिक न्यायाधिकरण केंद्र और राज्य दोनों स्तरों पर गठित करने का अधिकार प्रदान कर दिया गया और इसी प्रकार से आर्टिकल 323 बी के माध्यम से कुछ निर्दिष्ट विषयों जैसे कराधान और भूमि सुधार के अंतर्गत जिनके लिए संसद या राज्य विधानमंडल कानून बनाकर न्यायाधिकरण का गठन कर सकते हैं। यानी कुछ ऐसे विषय हैं जैसे कराधान और भूमि सुधार, इनके अंतर्गत संसद और राज्य विधानमंडल कानून बनाकर न्यायाधिकरणों का गठन कर सकते हैं, ट्रिब्यूनल का गठन कर सकते हैं। इस प्रकार के संशोधन इसके अंतर्गत किए गए। तो जो बयालीसवां संविधान संशोधन था, इसकी बहुत सी प्रस्थापनाओं को चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के माध्यम से परिवर्तित भी किया गया। यानी जो आप कह सकते हैं कि बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से संविधान में जो विकार आ गए थे, प्रयास किया गया कि चवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से उन विकारों को ठीक किया जाए। और जैसे न्यायिक समीक्षा के सिद्धांत को फिर से वापस लाया गया, जैसे बयालीसवें संविधान संशोधन में कहा गया था कि अगर संसद किसी प्रकार से संवैधानिक संशोधन लाती है तो उसको न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती। तो चवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से उस न्यायिक समीक्षा की स्थिति को वापस लाया गया और यह कहा गया कि संसद द्वारा बनाए गए संवैधानिक का जो संशोधन से संबंधित कानून है उनकी न्यायिक समीक्षा न्यायालय द्वारा की जा सकती है। तो बहुत बड़े स्तर पर अठहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से बयालीसवें संविधान संशोधन की प्रस्तावना प्रस्तावनाओं को फिर से ठीक किया गया। एक और संवैधानिक संशोधन आजकल लगातार चर्चा में रहता है, जिसका उनहत्तरवां संविधान संशोधन, उनहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे में लाया गया था और ये लागू हुआ फरवरी उन्नीस सौ बानवे में। इसके माध्यम से क्या किया गया था? इसके माध्यम से राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार के लिए विशेष प्रावधान किए गए थे। दिल्ली को एक विशेष दर्जा प्रदान किया गया था। चर्चा में क्यों है? चर्चा में इसलिए है क्योंकि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन विधेयक 2023 संसद द्वारा हाल ही में पारित किया गया है। उनहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे जो कि फरवरी उन्नीस सौ बानवे में लागू हुआ था, इसके माध्यम से संविधान में अनुच्छेद दो डबल ए जोड़ा गया था और इसने दिल्ली को विशेष दर्जा प्रदान किया था। इसकी प्रमुख विशेषताएं क्या है? इसकी प्रमुख विशेषताएं ये है कि दिल्ली के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी एनसीटी को विशेष दर्जा प्रदान करता है और इससे संविधान में दो अनुच्छेद जोड़े गए, आर्टिकल दो सौ उनतालीस डबल ए और आर्टिकल दो सौ उनतालीस ए बी। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है दिल्ली की विशिष्ट आवश्यकताओं को संबोधित करना और उसके लिए प्रभावी प्रशासन को सुनिश्चित करना। इसमें किस तरह के प्रावधान किए गए? इसमें इस तरह के प्रावधान किए गए कि दिल्ली के लिए एक विधानसभा की स्थापना की गई जिसे सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस और भूमि जैसे मामलों को छोड़ करके राज्य सूची के और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने की अनुमति प्रदान की गई। आप जानते हैं कि हमारे देश के संविधान की जो सातवीं अनुसूची है उसमें तीन सूचियां प्रदान की गई है। सातवीं अनुसूची में तीन सूचियां प्रदान की गई है। कौन-कौन सी सूची है? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची में ऐसे विषय उल्लेखित है जहां पर संघ सरकार कानून बना सकती है, राज्य सूची से संबंधित विषयों पर राज्य सरकार कानून बनाती है और समवर्ती सूची पर में स्थित विषयों पर संघ सरकार और राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती है। लेकिन अगर दोनों के कानूनों में कोई टकराव होता है तो उस टकराव की स्थिति तक संघ विधि को विधि मान्यता प्राप्त होगी, यानी संघ विधि को प्राथमिकता प्राप्त होगी। तो राज्य सूची में छियासठ विषय उल्लेखित है, इनमें से कई विषयों को रिपील भी किया गया और कईयों को बाद में जोड़ा भी गया। इसका राज्य सूची का विषय नंबर एक सार्वजनिक व्यवस्था से जुड़ा हुआ है, विषय नंबर दो पुलिस व्यवस्था से जुड़ा हुआ है और विषय नंबर अट्ठारह भूमि से जुड़ा हुआ है। तो विषय नंबर एक, दो और अट्ठारह पर को छोड़ करके, यानी सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस व्यवस्था और भूमि को छोड़ करके दिल्ली के लिए जो विधानसभा स्थापित की गई थी उसे राज्य सूची के सभी विषयों पर कानून बनाने की अनुमति मिल गई और इसी प्रकार से समवर्ती सूची के सभी विषयों पर कानून बनाने की अनुमति इस संवैधानिक संशोधन उनहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के माध्यम से प्रदान की गई। साथ ही उपराज्यपाल यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर को भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त एनसीटी के प्रशासक के रूप में नामित किया गया था और एलजी दिल्ली में कानूनों और संवैधानिक प्रावधानों को ईमानदारी से कार्यान्वयन सुनिश्चित कर सके, इसलिए उसके पद को लाया गया था। केंद्र सरकार के अधिकार क्षेत्र के तहत मामलों को छोड़ करके एनसीटी प्रशासन पर एलजी को सलाह देने के लिए मुख्यमंत्री के नेतृत्व में एक मंत्री परिषद भी इस संवैधानिक संशोधन के माध्यम से प्रदान की गई थी। राष्ट्रीय राजधानी के रूप में दिल्ली की जो स्थिति है उसको मान्यता देते हुए विशेष प्रावधान किए गए और राष्ट्रपति को सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस और भूमि मामलों पर कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया। यानी दिल्ली सरकार के जब नियंत्रण से तीन विषय हटाए गए, सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस व्यवस्था और भूमि, तो वे किसके पास गए? वे केंद्र सरकार के पास गए, यानी राष्ट्रपति के पास गए। और राष्ट्रपति किसकी सलाह पर काम करता है? केंद्रीय मंत्री परिषद की सलाह पर काम करता है। और ये इस तरह के परिवर्तन किस संवैधानिक संशोधन के माध्यम से, किस कौन से संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत लाए गए या किस नए संविधान संविधान के अनुच्छेद के अंतर्गत लाए गए। आर्टिकल दो सौ उनतालीस डबल ए थ्री बी के अंतर्गत इसको लाया गया। तो ये कुछ महत्वपूर्ण संवैधानिक संशोधन थे, कुछ महत्वपूर्ण प्रावधान थे जो उनहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से किए गए। आप जानते हैं हमारे देश में पंचायती स्तर पर महत्वपूर्ण लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं को शुरू करने के लिए तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बानवे में लाए गए थे, जो उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुए। कौन कौन से संवैधानिक संशोधन थे? तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन थे। चर्चा में क्यों है? चर्चा में इसलिए है क्योंकि उन्नीस सौ तिरानवे के बाद वर्ष 2023 में इन्होंने अपने 23 वर्ष पूरे कर लिए हैं और साथ ही हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने पंचायती राज संस्थानों का वित्त शीर्षक से अपनी एक रिपोर्ट भी जारी की है। इसके कारण ये पूरा टॉपिक चर्चा में आ जाता है। तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम कब लाए गए? उन्नीस सौ बानवे के नाम से जाने जाते हैं। और लागू कब हुए? जैसे तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू हुआ 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ और उसी प्रकार से चौहत्तरवां संविधान संशोधन जो है वो 1 जून उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ। तो संविधान में इसके माध्यम से क्या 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 किया गया? तिहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से संविधान में एक नया भाग जोड़ा गया, भाग नौ। और भाग नौ के माध्यम से भाग नौ में पंचायतों का प्रावधान जो कि पंचायतों के प्रावधान से संबंधित है और उसी प्रकार से भाग नौ ए के अंतर्गत जो कि चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया, नगर पालिकाओं के संबंध में कुछ प्रावधान किए गए। इसके अंतर्गत भारत में बुनियादी इकाइयों के रूप में लोकतांत्रिक प्रणाली की बुनियादी इकाइयों के रूप में गांव में ग्राम सभाओं और नगर पालिकाओं में वार्ड समितियों को की संकल्पना को पेश किया गया। 20 लाख से कम आबादी वाले राज्यों को छोड़ करके तीन स्तरीय यानी त्रिस्तरीय प्रणाली को स्थापित किया गया। पंचायतों की पहले स्तर पर गांव, दूसरे स्तर पर मध्यवर्ती इलाके जैसे कि उन्हें ब्लॉक के रूप में, तालुके के रूप में या मंडल के रूप में परिभाषित किया जाता है और तीसरे स्तर पर जिला स्तर पर पंचायतों की बात, चाहे वो जिला परिषद के रूप में हो या जिला पंचायत के रूप में स्थापित होती हो। तो त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली को इसके अंतर्गत लाया गया। सभी सीट सभी स्तरों पर जो सीटें भरने की जो प्रक्रिया है उसके लिए प्रत्यक्ष चुनाव की प्रक्रिया को ही इसके अंतर्गत अपनाया गया। सीटें और अध्यक्ष पद अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए उनकी जनसंख्या के अनुपात में आरक्षित की गई और साथ ही एससी और एसटी के अंतर्गत आरक्षित सीटों में एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए भी आरक्षित की गई। इसके अतिरिक्त सभी स्तरों पर अध्यक्ष के पदों के लिए भी एक तिहाई पद जो है वो महिलाओं के लिए ही आरक्षित किए गए। पंचायतों और नगर पालिकाओं के लिए एक समान पांच वर्ष का कार्यकाल होगा, ये प्रक्रिया ये इसके अंतर्गत निर्धारित किया गया तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से। और उसी प्रकार से कहा गया कि इनके विघटन की स्थिति में, यानी कि जो त्रिस्तरीय पंचायतें स्थापित की गई वो प्रत्यक्ष चुनाव से स्थापित की गई और फिर कहा कि अगर ये विघटित होती हैं तो छह महीने के भीतर चुनाव भी कराने होंगे।
और इन सारी चुनाव की प्रक्रिया को संपन्न कराने के लिए राज्य चुनाव आयोग को ज़िम्मेदारी प्रदान की गई। प्रत्येक राज्य को मतदाता सूची के अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण के लिए एक स्वतंत्र चुनाव आयोग स्थापित करना होगा। राज्य चुनाव आयोग के रूप में इस तरह के प्रावधान किए गए। इसी प्रकार से तिहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई और इसमें पंचायती राज निकायों के दायरे में आने वाले उनतीस कार्य कार्यों की एक सूची शामिल की गई और उसी प्रकार से जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन है उसके माध्यम से बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई और उसमें उनके दायरे में आने वाले 18 जो कार्य क्षेत्र है उनको अधिसूचित इसके अंतर्गत किया गया। पंचायतें कानून द्वारा हस्तांतरित विषयों से संबंधित आर्थिक और सामाजिक न्याय के लिए योजनाएँ तैयार करने के लिए जिम्मेदार हैं, इस तरह के प्रावधान किए गए और ग्यारहवीं अनुसूची में उन विषयों को सूचीबद्ध किया गया। जैसा कि अभी आपको बताया गया था कि ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषयों को अधिसूचित किया गया और उसी प्रकार से बारहवीं अनुसूची में अट्ठारह विषयों को अधिसूचित किया गया। चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम जो है वो पंचायतों और नगर पालिकाओं से योजनाओं को समेकित करने के लिए जिला योजना समिति का भी प्रावधान करता है। तो जिला योजना समिति का जो प्रावधान है वो चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से किया गया है और जिला योजना समिति पर आईएएस की प्रारंभिक परीक्षा में पहले भी प्रश्न आ चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से किस प्रकार से और अन्य प्रावधान किए गए। जैसे इनकी वित्तीय ताकत हासिल करवाने के लिए जो लोकल स्तर पर सरकारें स्थापित होंगी तो वित्तीय प्रावधान क्या किया गया उनके लिए? पंचायतों और नगर पालिकाओं को राज्य सरकारों से धन प्राप्त होगा, कुछ करों से राजस्व का हिस्सा भी इनको दिया जाएगा, केंद्र सरकार के कार्यक्रम और अनुदान और केंद्रीय वित्त आयोग अनुदान इनको प्राप्त होंगे ताकि ये ठीक तरीके से काम कर सके, इनके पास किसी तरह की फंड की कमी न रहे अपने कार्यों को करने के लिए। उसी प्रकार से राज्य वित्त आयोग का भी प्रावधान किया गया। प्रत्येक राज्य पंचायतों और नगर पालिकाओं के लिए वित्तीय संसाधनों का निर्धारण करने के लिए एक वित्त आयोग की स्थापना इसके अंतर्गत करता है। ये प्रावधान किए गए। एक संवैधानिक संशोधन विशेष रूप से चर्चा में पिछले कुछ समय से रहा है, जिसको हम सत्तानवा संवैधानिक संशोधन कहते हैं और वर्ष 2011 में इसको ले लाया गया था। ये चर्चा में क्यों रहा? चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि हाल ही में भारत के राष्ट्रपति ने बहुराज्य सहकारी सोसाइटी अधिनियम 2002 में संशोधन करने के लिए बहुराज्य सहकारी सोसाइटी संशोधन विधेयक 2022 को मंजूरी प्रदान की। जो सत्तानवा संवैधानिक संशोधन है वो सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है, इनको संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करता है और इसलिए हमारे लिए जानना जरूरी है कि इसमें किस तरह के प्रावधान किए गए थे। इसकी प्रमुख विशेषताएँ क्या है? प्रमुख विशेषताएँ इसकी ये है कि सत्तानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2011 ने अनुच्छेद 19 के तहत सहकारी समितियों के गठन के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में स्थापित किया। अनुच्छेद 19 नागरिकों की स्वतंत्रता से संबंधित है और नागरिकों की स्वतंत्रता के अंतर्गत आपको पता होगा समूह और संगठन बनाने की भी स्वतंत्रता है। तो उसी स्वतंत्रता के अंतर्गत सहकारी समितियों के गठन को भी शामिल किया गया है और इसे आर्टिकल 19 के तहत मौलिक अधिकार के रूप में स्थापित किया गया है। इसमें सहकारी समितियों को बढ़ावा देने के लिए राज्य नीति में एक नया निर्देशक सिद्धांत भी जोड़ा गया। किस रूप में जोड़ा गया? आर्टिकल 43 बी के रूप में जोड़ा गया। आप जानते हैं, अभी आपसे चर्चा की गई थी कि किस प्रकार से आर्टिकल 43 ए बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया था, जो उद्योगों के प्रबंध में कामगारों की, श्रमिकों की भूमिका को स्थापित करता है। तो अब इस संशोधन के माध्यम से, यानी 97th Constitutional Amendment के माध्यम से अनुच्छेद 43 बी जोड़ा गया। एक नया जो सहकारी समितियों से, एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया जो सहकारी समितियों से संबंधित है। संशोधन ने, यानी 97th Constitutional Amendment ने अमेंडमेंट ने संविधान में सहकारी समितियां नामक एक नया भाग, जिसको हम नो बी के नाम से जानते हैं। अभी आपने देखा कि किस प्रकार से तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से भाग नौ और नौ ए जोड़ा गया, नौ क जोड़ा गया। उसी प्रकार से अब इस संवैधानिक संशोधन यानी 97 संवैधानिक संशोधन के माध्यम से भाग नौ बी या नौ ख जोड़ा गया और इसमें अनुच्छेद 243 जेड एच से 243 जेड टी तक प्रावधान किए गए। इस अधिनियम, ये जो अधिनियम है, ये संसद को बहुराज्य सहकारी समितियों और राज्य विधानसभाओं को अन्य सहकारी समितियों के लिए कानून स्थापित करने के लिए अधिकृत करता है। यानी संसद जो है वो बहुराज्य सहकारी समितियों का गठन कर सकती है, उनके लिए कानून बना सकती है और राज्य विधानसभाएं अन्य सहकारी समितियों के लिए कानून बना सकती है। 97th Constitutional Amendment इनको अधिकृत करता है इस काम के लिए। एक और संवैधानिक संशोधन पिछले साल यानी वर्ष 2023 में लगातार चर्चा में रहा, 106th Constitutional Amendment, जो लोकसभा, विधानसभा और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में, दिल्ली की विधानसभा में महिलाओं के लिए एक तिहाई आरक्षण से संबंधित है और इसी कारण से ये पूरी तरह से चर्चा में आ जाता है। इसमें सामान्य तौर से देख लेते हैं कि किस तरह के प्रावधान किए गए हैं। प्रावधान ये है कि लोकसभा, राज्य विधानसभा और दिल्ली विधानसभा में महिलाओं के लिए सभी सीटों में से एक तिहाई सीटें आरक्षित करता है ये, और इसमें एससी और एसटी के लिए आरक्षित सीटें भी शामिल होंगी। यानी एससी और एसटी के लिए जो सीटें पहले से लोकसभा और विधानसभाओं में आरक्षित हैं, उसके अंतर्गत इन्हीं समुदायों की एक तिहाई महिलाओं महिलाओं के लिए भी सीटें आरक्षित की जाएंगी। अधिनियम के प्रारंभ होने के बाद आयोजित पहली जनगणना के प्रकाशन के बाद आरक्षण प्रभावी होगा। यानी जैसे कि यह अधिनियम 106 आ चुका है, अब जो जनगणना होगी, जो पहली जनगणना होगी इसके बाद, तो पहली जनगणना के प्रकाशन के बाद यह आरक्षण प्रभावी हो जाएगा। आप जानते हैं कि वर्ष 2021 में जो जनगणना होनी थी वो अभी तक पूरी नहीं हो पाई है और वो अभी अपनी प्रक्रिया में है। तो इस जनगणना के बाद जो भी स्थिति बनेगी उसके जनगणना के प्रकाशन के बाद ये आरक्षण पूरी तरह से अगले चुनाव में प्रभावी हो जाएगा। इससे संबंधित और कुछ प्रावधान क्या है? आरक्षण 15 साल की अवधि के लिए रहेगा और संसदीय निर्णय के आधार पर इसे बढ़ाया जा सकेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि आरक्षण को 15 साल की अवधि के लिए लागू किया गया है और समय समय पर अगर संसद समझे, आवश्यक समझे, तो इस अवधि को समय समय पर बढ़ाया भी जा सकता है। महिलाओं के लिए जो आरक्षित सीटें हैं वो प्रत्येक परिसीमन प्रक्रिया के बाद संसदीय कानून के आधार पर रोटेट की जाएगी। यानी जो भी डीलिमिटेशन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी तो डीलिमिटेशन की प्रक्रिया के बाद संसदीय जो का, संसद जो कानून बनाती है उसके आधार पर इन सीटों को रोटेट भी किया जाएगा, जिस प्रकार से एससी एसटी सीटों को सामान्य तौर से रोटेट किया जाता है। तो ये कुछ संवैधानिक संशोधन थे जो आपकी परीक्षा के लिहाज से विशेष रूप से महत्वपूर्ण थे, इसलिए हमने उनके सामान्य प्रावधानों पर चर्चा की है और उम्मीद है कि ये सेशन आपको जरूर पसंद आया होगा। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।